Mutual fund में अचानक Loss हुआ तो क्या करें? अल्टीमेटली आपने तो पैसा लगाया था बहुत सारे प्रॉफिट लेने के लिए और अचानक आपको दिखता है कि आपका Loss हो गया और समझ नहीं आता जितना प्रॉफिट मुझे दिख रहा था कि पेपर पे अचानक 200 परसेंट मेरा प्रॉफिट था जो भी पैसा लगाया उसके ऊपर, और एक ही दिन दो ही दिन में हमें दिखता है कि एकदम से उसके ऊपर 20 परसेंट घट गया। सो क्या करें, कैसे मैनेज करें, रिस्क को किस तरीके से मैनेज किया जाए, इस वीडियो में डिटेल में समझते हैं। सो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, वीडियो को आप सेव कर सकते हैं ताकि आप अपने फ्री समय में इसको देख सकें। और वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Hi, I am Viplav Majumdar, I am founder of Plan Your World Training Academy Private Limited. पिछले सत्रह सालों में फाइनेंशियल प्लानिंग में होने के कारण मैंने इस प्लेटफॉर्म को शुरू किया ताकि आप अपने एडवाइजर खुद बन सके, क्योंकि आपके जीवन में कोई भी अच्छा एडवाइजर हो ही नहीं सकता अगर आप मिडिल क्लास को बिलोंग करते हैं तो। क्योंकि मिडिल क्लास में एडवाइजरी के नाम पे सिर्फ आपके पास हैं एजेंट्स या बैंक्स जिनको मोटा कमीशन मिलता है। जब तक आपका पैसा mutual fund में लगा हुआ है तब तक उनको पैसा मिलता रहेगा, तो वो नहीं बताते कि इससे एग्जिट कब लेना है और अगर Loss हो रहा है तो करना क्या है, क्योंकि अल्टीमेटली पैसा आपका है, लास्टली आपको ही समझना पड़ेगा। आप मेरे साथ पढ़ सकते हैं MONEY IQ CLASS में ट्यूसडे से लेकर थर्सडे तक अपना पैसा कैसे मैनेज करें, Mutual Funds किस तरीके से मैनेज करने चाहिए, इसके बारे में शाम को साढ़े सात बजे आप पढ़ सकते हैं ट्यूसडे से थर्सडे तक सिर्फ टू हंड्रेड एंड नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। और अभी तक जो भी आप जानते हैं पैसा मैनेज करने के लिए 99% आपकी धारणाएं गलत हैं और वो सब आपको MONEY IQ CLASS में मिलता है। So links are in the description. अब इस वीडियो की अगर मैं बात करूं कि पैसा आखिर हमें मैनेज कैसे करना है, अगर मेरे पास mutual fund है और मुझे Loss हो चुका है तो करना क्या है। देखिए, आपने इस उम्मीद में पैसा लगाया कि मार्केट में पैसा यूं बढ़ता चला जाएगा क्योंकि एक स्कीम है और इस स्कीम में आपने जो पैसा डाला लगातार बढ़ता ही जाएगा। ये धारणा सबसे ज़्यादा लोगों के अंदर में होती है, जो स्पेशली जो नए इन्वेस्टर्स हैं उनके मन में होता है कि मेरा पैसा स्कीम में लगा है सो बढ़ता ही रहेगा। नहीं, आपका पैसा लगा है एक बिजनेस के अंदर, सो बिजनेस बढ़ेगा तो इसके अंदर आपकी वैल्यूएशन आएंगी। सेकंड, आपका पैसा लगा है एक शेयर के अंदर जिसमें कि सेंटिमेंट्स का भी बहुत ज़्यादा काम है और सेंटिमेंट्स का मतलब हो गया डायरेक्टली मार्केट से जुड़ा हुआ है। सो जैसे जैसे उतार चढ़ाव शेयर मार्केट में आएगा वैसा आपका मार्केट का रिस्क इसके अंदर रहेगा और इसको डाइवर्सिफाई करना बड़ा मुश्किल काम है। सो mutual fund में आपने अगर पैसा लगाया और Loss हो चुका है तो क्या-क्या चीज़ें आपको करनी चाहिए, कारण क्या है। सबसे पहला पॉइंट, मुझे ये लगा कि पेपर पे मैं अपना पैसा देख रहा हूँ बढ़ते हुए और अचानक ये पैसा नीचे आ गया, तो यहाँ तो 200 परसेंट का फायदा था और यहाँ पे आपको दिखता है कि अरे घट करके 150 परसेंट के ही फायदे पे रहेगा या फिर आपका Loss हो चुका है। सो, ऐसी कौन सी चीज़ें हमको करने की ज़रूरत है कि जिससे मैं mutual fund में रिटर्न भी बना सकूँ और Loss को भी रोक सकूँ? आइए समझते हैं। सबसे पहला पॉइंट क्या आता है इसके लिए हमारे पास कि मेरे जीवन में मैं अपनी प्रोफाइलिंग सबसे पहले करूँ। mutual fund का सिंपल सा इक्विटी का रूल क्या है कि इक्विटी में मैं वही पैसा रख सकता हूँ जो पैसा मिनिमम फाइव इयर्स के लिए हो। पाँच साल से नीचे का पैसा है तो mutual fund इक्विटी के लिए होगा ही नहीं। क्यों? आपको नहीं पता बाजार कैसी जाएगी, बाजार यूँ जाके यूँ आएगी, फिर ऊपर जाएगी, क्या होने वाला है। सो ये देखा गया अगर मिनिमम पाँच साल के लिए पैसा लगा है तो फिर आपके लिए पैसा सुरक्षित हो जाता है और बीच में अगर आपको अच्छी वैल्यूएशन मिल रही है, आपका टारगेट पूरा हो रहा है तो आप पैसा निकाल लीजिए, क्योंकि कोई भी आपको एग्जिट होने की बात नहीं करेगा कि सर पैसा निकाल लीजिए, क्योंकि जब तक पैसा लगा रहेगा तब तक उनको ब्रोकरेज मिलने वाली है, तो कोई क्यों अपना कमाई को रोकने की बात करेगा। चाहे आप इंडिया के सबसे बड़े ब्रोकर के साथ लगे हो, चाहे छोटे ब्रोकर के साथ, अगर आपके पास एडवाइजर है तो एक बात अलग है और मिडिल क्लास में एडवाइजर होने की संभावना बिल्कुल कम है। सो, अगर हम इसकी बात करें आपकी प्रोफाइलिंग की, तो प्रोफाइलिंग का मतलब सिंपल सा हो गया कि मेरे जीवन में जितने भी गोल्स हैं उन गोल्स में क्या मेरे पास अगले पांच साल हैं। आपने देखा कि Loss हो गया, क्या मुझे निकल जाना चाहिए मार्केट से? भाई आपको डर लगा, आप निकल गए और मार्केट ऊपर चढ़ गई तो, क्योंकि मार्केट में वॉलेटिलिटी और अनसर्टेनिटी लाजमी है। आप लंबे समय तक पैसे बनाते हैं इसके अंदर, सो कोई बोल सकता है कि मार्केट यूँ जाएगी, यूँ हो के ऊपर जाएगी या आगे नीचे चली जाएगी, किसी को नहीं पता। लेकिन एक सिंपल सा मानना है कि अगर इकोनॉमी ग्रो करेगी, अगर 15 परसेंट का टोटल में इकोनॉमी ग्रो कर रही है जीडीपी प्लस इन्फ्लेशन के साथ, तो ये एक फॉर्मूला मिल गया कि 15 परसेंट के लगभग का हमको रिटर्न मिल जाएगा। अगर 12-13 परसेंट की इकोनॉमी ग्रो हो रही है सो 15 परसेंट का रिटर्न आप मान के चल सकते हैं अगर मिड कैप आपके पास है, स्मॉल कैप आपके पास है लंबे समय में। लेकिन क्या एक साल में ये रिटर्न आएगा? नहीं पता। अब समस्या क्या है मेरे सामने कि अगर मैं एग्जिट कर जाऊँ मार्केट से, एक आम निवेशक के मन में क्या ख्याल आता है, मैं एग्जिट कर जाऊँ या मैं इसमें इन्वेस्टेड रहूँ? सो बहुत मुश्किल सवाल है कि एग्जिट करूँ, अब आगे बढ़ गया तो क्या करेंगे, इन्वेस्टेड रहे नीचे आ गया तो क्या करेंगे। अपने आप में लाइफ में बहुत सारे इवेंट्स हैं, सो क्या होने वाला है पता नहीं है। सो ऐसी कंडीशन में सिर्फ और सिर्फ अगर अपनी प्रोफाइलिंग करके हम अपने इन्वेस्टमेंट्स को मैनेज करें, it is the best way. कारण क्या है?
मैंने बहुत सारे लोगों को देखा सन उन्नीस सौ तिरानवे में, इक्यानवे में अगर उन्होंने पैसे बनाए और बहुत सारे पैसे थे, लेकिन आज की डेट में वो कागज के ढेर में बदल गए। क्यों? निकाल नहीं पाए। आप आखिर एग्जिट कब लें mutual fund से? सो, इसका सिंपल रूल है, मैं अपने गोल से ट्रैक करूं, every time I need to review my profile. So मेरी सिचुएशन क्या है, अगर मुझे पैसे की जरूरत है अगले तीन साल पांच साल में मैं विड्रॉ कर लूं। आप कहेंगे विप्लव मुझे तो वेल्थ बनानी थी, कैसे करें? सो, इसका मतलब आपको फाइनेंशियल प्लानिंग का एंटायर प्रोसेस जो है उसको फॉलो करना पड़ेगा। सो, आपके पास एक गोल हो गया इनकी प्रोफेशनल एजुकेशन, दूसरा गोल हो गया इनकी मास्टर्स, तीसरा गोल हो गया आपके लिए इनका सेटलमेंट। भाई हमारी फीलिंग होती है कि बच्चे की शादी करा के घर बसा दें तो उसकी मैरिज। उसके बाद हमारा एक गोल हो गया अपने आप में कि हम अपने रिटायरमेंट बहुत अच्छा कर लें। अब दूसरे लोग बोल सकते हैं कि मैं अपना वेल्थ बना लूं। अरे वेल्थ की डेफिनेशन क्या है? कितना रुपया होगा तो वेल्थ होगा आपका। और वेल्थ है तो पड़े रहने दीजिए, फिर डर किस बात का? जब आप वेल्थ बना रहे हैं आपको लगता है पच्चीस लाख रुपए वेल्थ का हिस्सा है, बने रहने दीजिए, ऊपर नीचे हो रहा है। अगर आपका उस पैसे के गिरने से कोई नुकसान नहीं है, आपके काम चलते रहेंगे रोजमर्रा के जीवन में, दसियों साल तक पैसा पड़ा रहे, पैसा यूं होके ऊपर नीचे होता रहे, आपकी लाइफ में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो फिर डरने की क्या बात है। लेकिन अगर नुकसान होने से पैसे की अवेलेबिलिटी नहीं है, पता ये चला बच्चे की फीस देनी है पाँच साल के बाद, तीन साल के बाद, और इस वक्त आपके सामने वॉलेटिलिटी बहुत बड़ी है, तो फिर आपको विड्रॉ करना चाहिए। ये सिचुएशन कैसे पता करें? कारण, जब जब आप रिव्यू करें, सो आप नॉर्मली रिव्यू करते ही नहीं। भाई एक बार हमने एसआईपी शुरू की, वो लमसम के तौर पर रखा हुआ है, हमें लग रहा है ठीक है बाजार के साथ बहुत अच्छा, और क्या बाजार ओवर वैल्यूड है, क्या बाजार का यही अंत है, क्या बाजार यहां से बहुत ऊपर जाएगी? ये सवालों का कोई जवाब नहीं है। इसका एक ही जवाब है, पीरियोडिक रिव्यू। अपनी सिचुएशन के हिसाब से चेक करें कि आपको इस पैसे को क्या निकालने की जरूरत है, क्या इस पैसे को किसी भी काम में लगाने की जरूरत है। सो गोल वाइज आपने अगर इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं तो आप इसको कर सकते हैं, आप अपने एडवाइजर से पूछ सकते हैं, आप अपने एजेंट से पूछ सकते हैं कि भाई अगर निकालनी है तो क्या करें। लमसम पैसा आपने लगाया है, आपने एसआईपी किया है तो भी आज की डेट में लमसम है आपके पास क्योंकि मार्केट में इन्वेस्टेड है। सो क्या ये ऊपर नीचे की जो वॉलेटिलिटी हम इसको कंट्रोल करना चाहते हैं? नहीं। मार्केट में जब वेल्थ बनेगी, वेल्थ बनेगी तो किसी भी हाल में अगर वेल्थ बन रही है, I need to remain invested.
मुझे फायदा तभी होगा जब मैं इन्वेस्टेड रहूंगा, और मुझे Loss भी हो सकता है कि अगर मैं इन्वेस्टेड हूं, ठीक है, वो Loss पीरियोडिक है, क्षणिक है। अगर मैंने उस टाइम पे पैसा निकाल लिया, Loss को बुक कर लिया, मैंने ज़रूरत का पैसा लगाया है, तो ये आपका दुर्भाग्य हो सकता है, उस मोमेंट पे आपको ऐसा फील हो। लेकिन अगर आप उसी पैसे को लंबे समय के लिए छोड़ दें तो कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, आपका पैसा काफी बढ़ चुका है, आपको लगता है कि ये पैसा आपके टोटल इन्वेस्टमेंट का 60% 70% ये पैसा हो गया है और अब इसके उतार चढ़ाव से आपका बीपी बढ़ता है, आपको टेंशन होती है, तो ऐसे कंडीशन में अपने रिस्क एक्सपोजर को आप कम कर लें। क्यों भाई? आपने जिस तरीके की स्कीम में लिया है, आपको क्या उपाय है रिस्क एक्सपोजर को कम करने का, आइए उसको भी समझते हैं। सो, पहला पॉइंट क्या आता है, मेरे पास कौन सी स्कीम में आपने पैसा लगाया और इसका ऑब्जेक्टिव फंड मैनेजर का क्या है। जब गिरता हुआ बाजार दिखेगा, क्या आपका फंड मैनेजर इससे एग्जिट करेगा? क्या फंड मैनेजर इसमें पीई को ध्यान में रख के कोई ऑप्शन लेगा? क्या आपको ऐसा लगता है कि इस पे आप पैसा लगा रहे हैं, मार्केट गिरेगा, आपने फ्लेक्सी टाइप फंड लिया हुआ है, सो बाजार बढ़ते हुए में आपको बहुत अच्छा लग रहा है, अरे गजब का रिटर्न दे रहा है, पहले से अगर बाजार महंगी है, सो अगर रिस्क एडजस्टेड कोई फंड है जिसमें रिस्क को मैनेज किया जाता है, वो फंड ग्रोथ उतनी नहीं देगा। तब आप कंप्लेन करते हो ये फंड तो इतना रिटर्न नहीं दे रहा, ए रिटर्न। आप कहते हो कि ए फंड तो एक बहुत अच्छा रिटर्न नहीं दे रहा है, बाजार कहां से कहां चली गई। अरे फंड मैनेजर ने पार्टिसिपेट ही नहीं किया। फंड मैनेजर को पता है कि मार्केट की पीई ज्यादा है तो इसने पार्टिसिपेट नहीं किया। लेकिन फ्लेक्सी टाइप फंड आपने लिया, आपको लगा ठीक है मिड कैप है, स्मॉल कैप है, बहुत ज्यादा ग्रोथ देगा, आपने इमीडिएटली इसमें पैसा लगाया, चलो ग्रो कर रहा है। लेकिन जब बाजार गिरनी शुरू हुई तो उसकी उल्टी गिनती भी उसी स्पीड से शुरू हुई। अब हमें लगता है ये क्या हुआ, तो उपाय क्या है? जब आपको अच्छा गेन मिल रहा था क्यों नहीं निकाला? गेन अच्छा था कैसे पता हो? प्रोफाइलिंग। सिंपल सा पॉइंट, प्रोफाइलिंग। अगर मार्केट में बने रहना है तो आपके सामने एक ही उपाय है कि रिस्क एडजस्टेड रिटर्न आपको चाहिए, ना कि ब्लाइंड रिस्क आप ले सकें। सो रिस्क एडजस्टेड रिटर्न, जितना रिटर्न जितना रिस्क आप लेंगे उसके हिसाब से आपको रिटर्न मिले। अगर बाजार आपको महंगी लगती है तो फिर उसमें मेरा निवेश भी कम होना चाहिए। तो मान लीजिए मुझे सौ रुपये लगाना है और बाजार महंगी है तो मुझे फिर सौ की जगह मैं चालीस पचास रुपए ही लगाऊंगा और वेट करूंगा कि अगर बाजार नीचे आए तो मैं पैसा लगाऊं। बाकी कभी भी बाजार से क्या पूरा पैसा निकालते हैं? नहीं लग, निकालते हैं। क्यों? क्योंकि नहीं पता है कि बाजार कहाँ तक जाएगी और कई बार टाइम करेक्शन भी होता है। पता चला दो दो तीन तीन साल तक मार्केट एक ही जगह पे बनी हुई है, तो वो भी तो एक करेक्शन है अपने तरह का। सो ऐसी सिचुएशन में हम अपने पैसे को टुकड़ों में इन्वेस्ट करते हैं। मान लीजिए आज बाजार यहाँ पे है, आज की डेट में ये डेट है और ये टेन इयर्स का पीरियड है। सो पंद्रह परसेंट का रिटर्न आपको चाहिए। मैं थोड़ी देर के लिए सिंपल ब्याज ले लेता हूं। ये सौ की बाजार है, सौ से यहां पे एक सौ पंद्रह, दो साल बाद एक सौ तीस, तीन साल बाद एक सौ पैंतालीस। अगर इस तरीके की मार्केट आपको लगता है कि ये एक लॉजिकल रिटर्न मिल रहा है और अगर बाजार अचानक यहां चला गया और ये एक सौ पैंतालीस है, इसका मतलब तीन साल का रिटर्न आज ही मिल गया, तो इसका मतलब ये है कि मार्केट आपकी फेयर वैल्यू पे नहीं, ओवर वैल्यूड है। सो ऐसे कंडीशन में आपको वो फंड लेने की ज़रूरत है जिसमें आपका रिस्क जो है वो कम हो। सो ये बात को ज़रूर ध्यान में रखें, मार्केट से पूरी तरह से विड्रॉल ना लें, मार्केट में आप बने रहें। अगर आपका गोल पूरा हो चुका है तो आप एग्जिट कर सकते हैं, अगर आपका गोल पूरा नहीं हुआ है तो मार्केट में ही बने रहना आपके लिए बेहतर है। और लंबा समय अगर आपके पास है तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। रूल्स आर वेरी सिंपल. अगर आपके पास स्मॉल कैप है तो आप 10 से 12 साल के लिए पैसा रखिए। अगर आप मिड कैप में हैं तो 7 साल की अवधि चाहिए कम से कम। अगर आप लार्ज कैप में हैं तो आपको कम से कम 5 साल की अवधि आपको चाहिए ही होगी। आपको बस करना यह है कि जिन स्कीम्स में रिस्क कम है, जिन स्कीम्स की इन्वेस्टमेंट स्टाइल में फंड मैनेजर रिस्क कम लेगा, उन स्कीम्स में पैसा रखें, ताकि अगर मार्केट ऊपर जाती है और फंड मैनेजर को लगता है कि अंडर वैल्यूड है, फंड मैनेजर पैसा बढ़ा देंगे। अगर फंड मैनेजर को लगा कि मार्केट नीचे जाने वाली है और मार्केट हाई है तो वो उस पर रिस्क एक्सपोजर कम कर देंगे। सो ये तरीका आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। सो ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइएगा, और अगर आपको डिटेल में सीखना हो कि गोल बेस्ड आपको इन्वेस्टमेंट कैसे करने हैं, अपना पैसा खुद क्यों ऐसे मैनेज करना है, क्यों ब्रोकरेज देनी है इतनी ज़्यादा, जबकि आपको एजेंट आपका बता भी नहीं पाते आपको कि किस वक्त क्या करना है और ये डिसीजन आप ही को लेने होते हैं, तो MONEY IQ CLASS में आप सीख सकते हैं मेरे साथ Tuesday to Thursday at 7:30 PM शाम को। और तीन दिनों में आप क्या-क्या सीखते हैं? आप सीखते हैं कि mutual fund में वो कॉमन गलतियां ना करें जो एडवाइजर और mutual fund के एजेंट आपसे करवाते हैं जानबूझ के। 20-20 साल के फंड क्यों दे दिए जाते हैं? 20-20 साल तक क्या फंड मैनेजर ने कमिटमेंट किया है कि वो उसी में रहेंगे? कैसे पता है कि 20 साल तक यही फंड चलेगा?
इस बात को ध्यान में रखें, पैसा ऊपर जाए नीचे जाए हमेशा बने रहना है, इसका कोई मतलब नहीं है, आपके गोल के हिसाब से होगा। और आपके जीवन में कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं है जो आपको अमीर बनाने में इंटरेस्टेड हो, आपको खुद ही अपना पैसा मैनेज करना पड़ेगा। आप जानेंगे मेरे साथ कि कौन-कौन से इन्वेस्टमेंट्स हैं जो आपको निकाल देने चाहिए, जो आपको सबसे ज़्यादा नुकसान करेंगे, और इंडिया के लगभग हर घर में वो इन्वेस्टमेंट्स अवेलेबल हैं। वेल्थ बनानी है तो वेल्थ के रूल्स क्या हैं, क्योंकि पूरी ज़िंदगी इन्वेस्ट करने के बाद भी लोग अमीर नहीं हो पाते। तीसरी पीढ़ी है हम आज़ादी के बाद, क्यों फाइनेंशियल अवेयरनेस नहीं है हमारे पास? फाइनेंशियल अवेयरनेस पहले चाहिए। क्यों पंद्रह पंद्रह बीस बीस साल के इन्वेस्टमेंट के बाद भी नुकसान होता है? पाँच से सात साल में फाइनेंशियली फ्री कैसे हो सकते हैं? जिन लोगों के पास रिटायरमेंट के लिए पैसा नहीं बचा है वो अपने जीवन में किस तरीके से वापस से उठ के खड़े हो सकते हैं, रिटायरमेंट की तैयारी कर सकते हैं, ये सब जानेंगे हम सिर्फ तीन दिनों में और just at rupees two hundred and ninety nine Hindi language में बिना किसी फॉर्मूले को पढ़े। और अगर आपके पास समय की कमी हो तो आप ले सकते हैं इसी का रिकॉर्डेड वर्जन, साथ में मिलेगी मेरी ई बुक और आपको मिलेगा लाइव सेशन का इनवाइट भी। ये तीनों चीज़ें आपको मिलती हैं जस्ट फोर हंड्रेड एंड ninety nine rupees में। So links are in the description. ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा।